Group के फाउंडर और चेयरमैन आनंद राठी साहब, जो बीएसई के पूर्व प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं और इकोनॉमिक और कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट मैटर्स पर बड़ी गहरी पकड़ रखते हैं। राठी साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका, धन्यवाद समय देने के लिए इस बड़े दिन। पहले तो ये बताएं सर, बजट को कैसा मानेंगे आप, आ, अच्छा, खराब या न्यूट्रल सा?
हाँ, नमस्कार, धन्यवाद। मैं बजट को अगर तीन कैटेगरी में बांटना है तो मैं अच्छा ही मानूंगा।
जी।
आ, क्योंकि देखिए इस बजट में कई कई चीज़ें बहुत अच्छी हैं, कुछ नेगेटिव हैं। तो अगर ओवरऑल एंगल एंगल से मुझे तुम पूछना चाहो तो मैं समझता हूँ बजट अच्छा है, क्योंकि जो Economy के एंगल से है वो बजट अच्छा है, टैक्सेशन के एंगल से बजट नेगेटिव है। तो दोनों नज़रिए और दोनों में naturally economy is more important.
हम्म, ठीक बात। Absolutely, बिल्कुल Economy अच्छी रहेगी तो अल्टीमेटली बाजार के लिए तो अच्छा हो ही जाएगा। क्या कुछ आपको अच्छा लगा इस बजट में Economy के लिहाज से?
जी देखिए, आप अगर Economy में देखें तीन चार चीज़ें, वैसे तो कई चीज़ें हैं, मेन कहूँगा जैसे फिस्कल जो है डेफिसिट को 4.9 पे लाया गया है, which means government के बोरोइंग्स कम होगी, money would be available for the private investment. दूसरा बड़ा ध्यान दिया गया है एम्प्लॉयमेंट पे, आ, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट को डायरेक्ट ध्यान दिया गया है। मैं समझता हूँ पहला ऐसा बजट है जिसमें एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने के लिए इस तरह के प्रावधान किए गए हैं और इसको पॉपुलिस्ट नहीं करके एक अलग तरीके से इसको बनाया गया है। आम तरीके में जब पैसा देना हो तो पॉपुलिस्ट बजट होता है, उन्होंने ये नहीं करके इस पर ध्यान दिया है। तीसरी चीज़ एमएसएमई, जो भी एम्प्लॉयमेंट के से भी संबंधित है और वो बड़ा इम्पोर्टेंट एक पार्ट ऑफ our Economy है, उसके लिए कई चीज़ें इस बार क्रेडिट उनको देने के लिए, उनको आसानी से लोन देने के लिए उसमें एक बहुत बड़ा इस बार स्टेप्स जैसे लिया गया है। इंफ्रास्ट्रक्चर तो ही है, पर इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ जो प्रधानमंत्री आवास योजना है, स्टेट गवर्नमेंट को कहा डेढ़ लाख करोड़ रुपया उनको इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट के लिए दिए जाएंगे। विलेज रोड्स, अब छोटे छोटे विलेजेज में रोड ले जाई जाएगी। तो ये सब क्यूमुलेटिव जो इफेक्ट है बिजली के लिए, जैसे सोलर पावर का एक करोड़ लोगों को बोले, ऑलरेडी उससे ज़्यादा एप्लीकेशन आ चुकी है, ताजुब नहीं होगा कि सरकार ड्यूरिंग the year उसको और बढ़ाए। तो हर तरह से ध्यान ये दे रहे हैं कि लोगों के हाथ में पैसा पहुंचे, उनकी कॉस्ट भी कम हो, परंतु कैपेक्स के जरिए जाए या लॉन्ग टर्म एक जिसमें सुधार हो उसमें जाए। ये ये अगर सारी चीज़ें, और भी बहुत चीज़ें हैं, पर मेन चीज़ें ये जो मैंने चार पांच बताई, इन सब से इकोनॉमिक ग्रोथ में डेफिनेटली बहुत हेल्प मिलेगी और फिस्कल डेफिसिट कम है तो इंटरेस्ट रेट भी घटने के आसार जल्दी नजर आएंगे। ये सब चीज़ें Economy के लिए अच्छी होगी और Economy के लिए अच्छी होगी तो मैं समझता हूँ लॉन्ग टर्म में मार्केट के लिए अच्छी होगी।
परफेक्ट। तो राठी साहब, वायदा कारोबार में रिटेल का जो पार्टिसिपेशन बढ़ रहा था, ऑप्शन ट्रेडिंग में ज़बरदस्त उनका काम हो रहा था, उसको देखते हुए F&O ट्रेड्स पर आ, थोड़ा STT बढ़ाया भी गया है। क्या आपको लगता है कि सही है और इससे लगाम लगेगी?
देखिए, टैक्स एंगल से भी जैसे मैं बताया नेगेटिव है, आ, परंतु ये F&O पे जो टैक्स लगा है आ, उससे लगाम लगना, मतलब थोड़ी लगाम लगेगी, मैं ये नहीं कहूँगा, परंतु एक तरह से ये हेजर्स के लिए नेगेटिव हो गया कि जो हेजिंग के लिए ये ऑप्शंस करते लिए उनके लिए cost of hedging will go up. तो दोनों नज़रिए, जो स्पेकुलेशन करते थे खाली उनके लिए कुछ लगाम लगेगी, पर हेजर्स के लिए ये डिसइंसेंटिव एक तरह से हो जाएगा, इसलिए ठीक नहीं। बाकी जो कैपिटल गेन्स टैक्स बढ़ाया है लॉन्ग टर्म दस से साढ़े बारह, शॉर्ट टर्म पंद्रह से बीस, I think इस देश में जब अपने को रिस्क कैपिटल ज़्यादा चाहिए, मेरा मानना है कि ये इस टैक्स बढ़ाने से टैक्स की बढ़ोतरी तो उतनी होगी नहीं, परंतु एक जो झुकाव है, अपने चाहते हैं इन्वेस्टमेंट के भी रिस्क कैपिटल में, इक्विटी कैपिटल में आए, उस पर थोड़ा मुझे लगता है कि ये उस एंगल से मैं नेगेटिव गिनूंगा कि दोनों short term long term capital gain plus साथ साथ में जो इंडेक्सेशन हटाने, उसके लिए रियल एस्टेट में फर्क ये पड़ेगा कि आज real realisable value after paying tax without indexation वो बढ़ जाएगी, आपकी रियलाइजेशन कम हो जाएगी और नई बाइंग की रेट तो कम नहीं होगी। उसी के कारण जो है I think कई चीज़ें गवर्नमेंट को मुझे लगता है कि रिकंसिडरेशन करनी चाहिए ताकि रियल एस्टेट पे नेगेटिव असर आना अगेन इकोनॉमी के डेवलपमेंट के लिए नेगेटिव है। बढ़ावा देना चाहिए investment in real estate, investment in equity market.
लेकिन यह तो आ, शायद इन बदलावों के चलते गोल्ड में इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, क्योंकि ड्यूटी वहां पर काफ़ी बड़ी घटाई गई, करीबन करीबन पाँच लाख नब्बे हज़ार रुपये एक किलो पर गोल्ड अब सस्ता हो गया।
जी, ये मुझे लगता है कि एक्चुअली जब बढ़ी थी तब भी मुझे लगता था कि वो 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 ठीक नहीं थी, आ, क्योंकि जब इतनी ड्यूटी बढ़ाते हैं तो, तो स्मगलिंग बढ़ता है, दूसरी तरीके से आता है। I think reasonable rate of gold is is fine, okay, परंतु हाँ धीरे धीरे लोगों का झुकाव इस फिजिकल एसेट से इक्विटी में, मार्केट्स में या रियल एस्टेट में जाना ज़्यादा देश के लिए अच्छा है। तो इसलिए ठीक है, थोड़े टाइम लोगों को गोल्ड में डेफिनेटली आज पर जिन्होंने गोल्ड इन्वेस्टमेंट किया उनके लिए रिटर्न्स कम हो जाएंगे आज इंपोर्ट ड्यूटी कम होने से, तो to that extent it will become less attractive for people who already invested.
तो ठीक बात है। राठी साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने समय दिया और बजट के बाजार पर और साथ ही इन्वेस्टमेंट्स के सारे मौक़ों पर और बजट के सारे ऐलानों पर हमारे दर्शकों को आपने सही डायरेक्शन दिया। Thank you so much sir. एक छोटे से ब्रेक का वक्त है, जल्द लौटेंगे।
धन्यवाद अनिल।
धन्यवाद।